Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज के इस वीडियो में जो आपका Rajasthan वनरक्षक का एग्ज़ाम होने वाला है 12 नवंबर और 13 नवंबर को, तो उन्हीं के टॉप मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। और मैं आप लोगों को ये 100% गारंटी देता हूँ कि Rajasthan वनरक्षक के एग्ज़ाम में बिल्कुल ऐसे ही क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखिए, वीडियो अच्छा लगे वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। जिन बच्चों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लीजिए। जब आप नोटिफिकेशन बेल को ऑन करेंगे तभी मेरे नए नोटिफिकेशन आप सभी लोगों तक आसानी से पहुंच जाएगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। आज के इस सेशन में पहला क्वेश्चन रहेगा, वृहत राजस्थान का प्रधानमंत्री कौन था? तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, वृहत राजस्थान का प्रधानमंत्री हीरालाल शास्त्री थे। महत्वपूर्ण फैक्ट जान लीजिए। देखिएगा, पहला फैक्ट है 17 मार्च 1948 को अलवर, भरतपुर, धौलपुर और करौली की चार रियासतों ने मत्स्य संघ का गठन किया। ये पॉइंट आपको अच्छे से ध्यान रखना, क्योंकि ये जो पॉइंट मैं आपको बता रहा हूं ये परीक्षा की दृष्टि से काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। देखिएगा गाइस, अगला पॉइंट आपको ये ध्यान में रखना है कि 15 मई 1949 को मत्स्य संघ का वृहत राजस्थान में विलय कर दिया गया। ये भी पॉइंट काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अगला फैक्ट आपको ये याद रखना है, फिर यहाँ प्रधानमंत्री का पद समाप्त कर दिया गया और एक मुख्यमंत्री कार्यालय का गठन किया गया। हीरालाल शास्त्री वृहद राजस्थान के पहले मुख्यमंत्री बने। तो ये सारे फैक्ट आपको याद कर लेने हैं जो कि परीक्षा की दृष्टि से काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं। अगला क्वेश्चन देखिएगा, निम्न में से राजस्थान का सबसे पुराना पशु मेला कौन सा है? अब देखिए क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि राजस्थान का सबसे पुराना पशु मेला कौन सा है, तो सही आंसर हो जाएगा राजस्थान का सबसे पुराना पशु मेला है वीर तेजाजी का पशु मेला, ठीक है। महत्वपूर्ण फैक्ट जान लीजिए, श्री रामदेव जी पशु मेला नागौर। सबसे पहली बात आपको ये ध्यान में रखनी है कि जो पशु मेला जो है सबसे पुराना, ये नागौर में आयोजित किया जाता है, ठीक है। यह पशु मेला प्रतिवर्ष नागौर शहर से 5 किलोमीटर दूर मानसर गांव में माघ शुक्ल के 1 से माघ शुक्ल 15 तक लगता है। मारवाड़ के लोकप्रिय नरेश स्वर्गीय श्री उम्मेद सिंह जी की इस मेले को प्रेरणा माना जाता है। तो इस क्वेश्चन से आप लोगों को इतनी जानकारी प्राप्त हो जाती है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, राज प्रमुख के पद को राज्यपाल का पद नाम दिया गया। तो राज प्रमुख के पद को राज्यपाल का पद का नाम ये कब दिया गया? तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, राज प्रमुख के पद को राज्यपाल का पद का नाम दिया गया 1956 ईस्वी में।
अगला क्वेश्चन देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है, Rajasthan एकीकरण के सप्तम चरण में किन क्षेत्रों को सम्मिलित किया गया है? तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, Rajasthan एकीकरण के सप्तम चरण में अजमेर तथा आबू को सम्मिलित किया गया। जो क्षेत्र जो हैं अजमेर तथा आबू, इन्हें सम्मिलित किया गया है। महत्वपूर्ण फैक्ट जान लीजिए जो कि परीक्षा की दृष्टि से काफी इंपॉर्टेंट है। सप्तम चरण Rajasthan, अजमेर, मेरवाड़ा, आबू, देलवाड़ा व मध्य प्रदेश के मंदसौर जिले का सुलेल टप्पा गांव Rajasthan में शामिल है। तो ये फैक्ट आपको ध्यान में रखना है, कॉपी पर भी नोट कर लीजिए आप लोग। मैं अपने हर वीडियो में आप लोगों को बोलता हूं कि जो भी मैं आपको फैक्ट बता रहा हूं उन सभी फैक्ट को अच्छे से याद कर लीजिए या फिर एक कॉपी पर नोट कर लीजिए। पीडीएफ तो मैं आपको देता ही हूं बिल्कुल फ्री में, कोई पैसा मैं आपसे नहीं लेता हूं। अगला क्वेश्चन, Rajasthan में सती प्रथा सर्वप्रथम कन्यावध रोकने का प्रयास किसने किया? प्रयास कहां पर किया गया, यह है क्वेश्चन। तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, Rajasthan में सती प्रथा सर्वप्रथम कन्यावध रोकने का प्रयास जयपुर ने किया। महत्वपूर्ण फैक्ट जान लीजिए, सवाई जय सिंह ने राजपूत समुदाय में समाज सुधार के कई कार्य किए थे, जिनमें कन्यावध, दहेज उपहार और सती प्रथा पर रोक लगाने के प्रयास शामिल है। Rajasthan में सती प्रथा सर्वप्रथम जयपुर में निषेध की गई। तो इस क्वेश्चन से आप लोगों को इतनी जानकारी प्राप्त हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा क्या है छठा क्वेश्चन, Rajasthan के लिम्बाराम ने किस खेल में अंतर्राष्ट्रीय ख्याति प्राप्त की? तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, Rajasthan के लिम्बाराम ने तीरंदाजी में अंतर्राष्ट्रीय खेल में ख्याति जो है वो प्राप्त की है। मुख्य फैक्ट जान लीजिए, लिम्बाराम जन्म 24 सितंबर 1971, उदयपुर, Rajasthan, भारत के प्रथम प्रसिद्ध तीरंदाज हैं जिन्होंने विश्व स्तर पर तीरंदाजी के क्षेत्र में सफलता प्राप्त की है। तो इस क्वेश्चन से आप लोगों को इतनी जानकारी प्राप्त हो जाती है। ठीक है, चलिए बात कर लेते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन है, Rajasthan सरकार ने खेल रत्न पुरस्कार की स्थापना कब की? तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, Rajasthan सरकार ने खेल रत्न पुरस्कार की स्थापना वर्ष उन्नीस सौ चौरानवे ईस्वी में की। महत्वपूर्ण फैक्ट जान लीजिए, यह पुरस्कार राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर उत्कृष्ट उपलब्धियों के लिए राज्य खेल परिषद द्वारा दिया जाता है। यह 1982 से 1983 में स्थापित किया गया था। ये जो पुरस्कार है यह पुरस्कार 1982 और 83 में स्थापित किया गया था। ये फैक्ट आपको याद करना है। ठीक है, सो गाइस आठवां क्वेश्चन देखेगा, Rajasthan में अर्जुन पुरस्कार के सम्मान कौन सा पुरस्कार दिया जाता है? अर्जुन पुरस्कार के सम्मान में कौन सा पुरस्कार दिया जाता है? तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, Rajasthan में अर्जुन पुरस्कार के सम्मान में महाराणा प्रताप पुरस्कार दिया जाता है। अगला क्वेश्चन देखेगा नवा। सो गाइस नवा क्वेश्चन है, Rajasthan में खेलों के विकास के लिए नेहरू युवा केंद्र की स्थापना कब हुई? तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, Rajasthan में खेलों के विकास के लिए नेहरू युवा केंद्र की स्थापना 14 नवंबर 1972 को हुई। महत्वपूर्ण फैक्ट जान लीजिए आप लोग, Rajasthan में खेलों के विकास के लिए नेहरू युवा केंद्र की स्थापना 11 नवंबर 1972 को हजारीबाग मेडिकल कॉलेज में हुई थी। ये आपको ध्यान रखना है। जो भी फैक्ट मैं आपको बता रहा हूँ कॉपी पर नोट कर लीजिए, बार बार बोल रहा हूँ मैं आप लोगों को। अगला क्वेश्चन, सिकंदर के आक्रमण के कारण पंजाब से Rajasthan में स्थानांतरण करने वाली जातियां थीं। तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, सिकंदर के आक्रमण के कारण पंजाब से Rajasthan में स्थानांतरण करने वाली जातियां थीं सीवी, अर्जुनायन या व अयोध्या मालव, ये जातियां थीं जो कि सिकंदर के आक्रमण के कारण पंजाब से स्थानांतरण Rajasthan में स्थानांतरण करने वाली ये जातियां रही थी। ठीक है, ग्यारहवां क्वेश्चन देखिएगा क्या है गाइस, मृत्यु के तीसरे दिन हड्डियों को इकट्ठा किया जाता है, इस क्रिया को क्या कहते हैं? परीक्षा की दृष्टि से काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अगर आप लोग देखेंगे तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, मृत्यु के तीसरे दिन हड्डियों को इकट्ठा किया जाता है, इस क्रिया को कहते हैं फूल चुनना। ठीक है, चलिए बात कर लेते हैं इस क्वेश्चन से जो महत्वपूर्ण फैक्ट बन रहे हैं, महत्वपूर्ण फैक्ट देख लीजिए। इस क्रिया को कपाल क्रिया कहा जाता है, ये पॉइंट आपको ध्यान में रखना है। हिंदू मान्यताओं के अनुसार इस क्रिया से व्यक्ति के मोक्ष, परलोक और पुनर्जन्म भी तय होते हैं, इसलिए किसी भी हिंदू की मृत्यु पर अंतिम संस्कार को पूरे विधि विधान से किया जाता है। बारहवां क्वेश्चन देखिएगा, Rajasthan के लोक देवता में सबसे छोटी फड़ है। तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, Rajasthan के लोक देवता में सबसे छोटी फड़ है पाबू जी की। चलिए बात कर लेते हैं अगले क्वेश्चन की, भीलों में छेड़ा फाड़ना क्या है? परीक्षा की दृष्टि से यह भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन अगर आप लोग देखा होगा, काफ़ी बार क्वेश्चन पूछा भी जा चुका है। भीलों में छेड़ा फाड़ना क्या है? तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, भीलों में छेड़ा फाड़ना यह कहलाता है तलाक।
महत्वपूर्ण फैक्ट जान लीजिए। देखिएगा, छेड़ा फाड़ना यानी कि भीलों में तलाक है। भीलों में जब पति अपनी पत्नी को तलाक देना चाहता है तो ग्राम पंचायत को बुलाता है और सार्वजनिक रूप से उसे अपनी पगड़ी के रूप में कपड़े का एक टुकड़ा देता है और घोषणा करता है कि वह उसे छोड़ रहा है। तो आशा करते हैं आप लोग समझ गए होंगे इसका मतलब क्या होता है। एक कॉपी पर भी नोट कर लीजिए आप लोग। अगला क्वेश्चन देखिएगा, 18 जून 1576 को कौन सा प्रसिद्ध युद्ध लड़ा गया था? तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, 18 जून 1576 को हल्दी घाटी का युद्ध लड़ा गया था। महत्वपूर्ण फैक्ट जान लीजिए, हल्दी घाटी का युद्ध 18 जून 1576 को मेवाड़ के महाराणा प्रताप का समर्थन करने वाले घुड़सवारों और धनुधारियों और मुगल सम्राट अकबर की सेना के बीच लड़ा गया था, जिसका नेतृत्व आमेर के राजा मानसिंह प्रथम ने किया था। इस युद्ध में महाराणा प्रताप को मुख्य रूप से भील जनजाति का सहयोग मिला। तो ये सारे फैक्ट आप अच्छे से याद कर लेने हैं, जो कि परीक्षा की दृष्टि से काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं। एक कॉपी पर भी नोट करते चलेगा आप लोग। सो गाइस, अगला क्वेश्चन है, अरावली श्रेणी की दूसरी अधिकतम ऊंचाई की चोटी कौन सी है? तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, अरावली श्रेणी की दूसरी अधिकतम ऊंचाई की जो चोटी है वो है शेर। महत्वपूर्ण फैक्ट जान लीजिए, ये लगभग छह सौ बानवे किलोमीटर लंबी दूरी की है, जिसमें कई चोटियां हैं। अरावली की दूसरी सबसे ऊंची चोटी Rajasthan में पंद्रह सौ बानवे मीटर पर शेर है। इसकी सबसे ऊंची चोटी Rajasthan के माउंट आबू में 1722 मीटर की ऊंचाई पर गुरु शिखर है। तो इस क्वेश्चन से आप लोगों को इतनी जानकारी प्राप्त हो जाती है, ठीक है। सोलहवां क्वेश्चन देखिएगा क्या है गाइस, किस राजपूत प्रजामंडल की स्थापना Rajasthan से बाहर की गई थी? तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, बीकानेर प्रजामंडल की स्थापना Rajasthan से बाहर की गई थी। महत्वपूर्ण फैक्ट जान लीजिए, बीकानेर प्रजामंडल 4 अक्टूबर 1936, Rajasthan का एकमात्र प्रजामंडल जिसकी स्थापना Rajasthan से बाहर कलकत्ता में हुई थी। अब देखिए, बीकानेर प्रजामंडल की स्थापना अगर पूछा जाए कि बीकानेर प्रजामंडल की स्थापना कब हुई थी, तो 4 अक्टूबर 1936 को, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिएगा सत्रहवां, सत्रहवां क्वेश्चन है कि थार महोत्सव 2022 का आयोजन Rajasthan के किस जिले में किया गया? तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, थार महोत्सव 2022 का आयोजन Rajasthan के बाड़मेर जिले में किया गया। महत्वपूर्ण फैक्ट जान लीजिए, वर्ष 2002 में थार महोत्सव बाड़मेर में 25 मार्च 2022 से 30 मार्च 2022 तक चला। इसमें विभिन्न प्रतियोगिता हुई, कवि सम्मेलन, खेल प्रतियोगिताएं, सौंदर्य प्रतियोगिताएं एवं थार के वीरों का सम्मान समारोह भी हुआ। तो ये सारे फैक्ट आपको याद कर लेने हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिएगा अठारहवां, Rajasthan में पर्यटन एवं हॉस्पिटैलिटी क्षेत्र को किस दर पर बिजली उपलब्ध होगी? तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, औद्योगिक दर पर बिजली उपलब्ध होगी। ये आपको ध्यान रखना है। महत्वपूर्ण फैक्ट जान लीजिए, वर्तमान का पर्यटन और हॉस्पिटैलिटी विद्युत दर। वर्तमान में पर्यटन इकाई को कम, कमर्शियल नॉन डोमेस्टिक श्रेणी में मानकर बिजली बिल वसूला जाता है। इसमें विद्युत दर लोड के अनुसार सात दशमलव पचपन रुपये से आठ दशमलव पचानवे रुपये प्रति यूनिट तक है। इसी तरह औद्योगिक कनेक्शन में बिजली की दर छः रुपये से लेकर सात दशमलव तीस रुपये प्रति यूनिट तक निर्धारित की गई है। तो इस क्वेश्चन से आप लोगों को इतनी जानकारी प्राप्त हो जाती है। उन्नीसवां क्वेश्चन देखेगा क्या है गाइस, बेगू किसान आंदोलन का मेनाल चित्तौड़गढ़ में इस आंदोलन को किसके नेतृत्व में प्रारंभ किया गया? तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, बेगू किसान आंदोलन का मेनाल चित्तौड़गढ़ में राम नारायण चौधरी के नेतृत्व में प्रारंभ किया गया। यह आपको ध्यान में रखना है। महत्वपूर्ण फैक्ट और जान लीजिए आप लोग। बेगू चित्तौड़गढ़ किसान आंदोलन में मेनाल भीलवाड़ा नामक स्थान पर आंदोलन शुरू किया गया। इसका नेतृत्व राम नारायण चौधरी ने किया। सो गाइस अगला क्वेश्चन देखिएगा क्या है, परीक्षा की दृष्टि से काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी है ये। अगर आप लोगों ने परीक्षाएं दी होंगी Rajasthan की तो ये क्वेश्चन काफ़ी बार पूछा गया है कि संत पीपा जी का जन्म किस जिले में हुआ था। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, आसानी से आप लोग बता भी सकते हैं। तो सही आंसर हो जाएगा संत पीपा जी का जन्म झालावाड़ में हुआ था। महत्वपूर्ण फैक्ट जान लीजिए, 1416 सन तेरह सौ उनसठ ईस्वी माना जाता है। जन्म स्थान संत पीपा जी का जन्म गागरोनगढ़ में हुआ। देखिए अगर जन्म की बात की जाए संत पीपा जी की तो आपको ध्यान में रखना है गागरोनगढ़ में इनका जन्म हुआ था, ठीक है। चलिए बात करेंगे अगले क्वेश्चन की। Rajasthan से कितने व्यक्तियों को 2022 में पद्म पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, Rajasthan में कुल 5 व्यक्तियों को 2022 में पद्म पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। महत्वपूर्ण फैक्ट जान लीजिए आप लोग। 25 जनवरी 2022 को 73वें गणतंत्र दिवस की पूर्व संध्या पर राष्ट्रपति ने वर्ष 2022 के लिए 128 पद्म पुरस्कारों की घोषणा की। Rajasthan के 5 व्यक्ति इन पुरस्कारों की सूची में शामिल हैं। तो ये आपको फैक्ट याद कर लेने हैं। अगला क्वेश्चन देखिएगा। अगला क्वेश्चन है कि साफा कहाँ का प्रसिद्ध है। साफा की बात हो रही है कि साफा कहाँ का प्रसिद्ध है, तो साफा जो है गाइस ये जोधपुर का प्रसिद्ध है। तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी जोधपुर। महत्वपूर्ण फैक्ट जान लीजिए Rajasthan का साफा।
Rajasthan में पुरुष सिर पर साफा बांधते रहे हैं, साफा सिर्फ एक पहनावा नहीं है। चौबीसवां क्वेश्चन, Rajasthan में किस जाति के लोग दशहरा के त्योहार पर हथियारों की पूजा करते हैं? तो भाई राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, Rajasthan में राजपूत जाति लोग दशहरा के त्योहार पर हथियारों की पूजा करते हैं, ये आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। पच्चीसवां क्वेश्चन देखिएगा, निम्न में से किस शासक के काल को मेवाड़ चित्रकला का स्वर्ण काल कहा जाता है? परीक्षा की दृष्टि से काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, महाराणा जगत सिंह प्रथम के शासनकाल को मेवाड़ चित्रकला का स्वर्ण काल कहा जाता है। महत्वपूर्ण फैक्ट जान लीजिए, जगत सिंह प्रथम ने चित्रों की ओबरी का निर्माण करवाया जिसे तस्वीरों रो कारखानों भी कहा जाता है। जगत सिंह प्रथम का काल मेवाड़ की चित्रकला का स्वर्ण काल था। तो ये सारे फैक्ट आपको याद कर लेने हैं। चलिए बात करेंगे अगले क्वेश्चन की। छब्बीसवां क्वेश्चन देखेगा, Rajasthan की किस झील को शुष्क मरुस्थल का सुंदर उद्यान के नाम से भी जाना जाता है? तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, Rajasthan की कोलायत झील को शुष्क मरुस्थल का सुंदर उद्यान के नाम से भी जाना जाता है। महत्वपूर्ण फैक्ट जान लीजिए जो कि परीक्षा की दृष्टि से काफी इंपॉर्टेंट रहते हैं। कोलायत झील यह बीकानेर में स्थित एक प्राकृतिक झील है। इसे शुष्क मरुस्थल का सुंदर मरु उद्यान भी कहा जा सकता है। अगर पूछा जाए कि कोलायत झील जो है ये कहाँ पर स्थित है, तो आपको ध्यान में रखना है कि कोलायत झील जो है बीकानेर में स्थित है। फैक्ट मैं आपको इसलिए बताता हूं ताकि आपका क्वेश्चन अच्छे से तैयार हो जाए। Rajasthan में टिड्डी नियंत्रण पुस्तक का विमोचन किसने किया? तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन we, Rajasthan में टिड्डी नियंत्रण पुस्तक का विमोचन लालचंद कटारिया ने किया। महत्वपूर्ण फैक्ट जान लीजिए, 16 मार्च 2022 को Rajasthan के कृषि मंत्री लालचंद कटारिया ने पंत कृषि भवन में Rajasthan में टिड्डी नियंत्रण पुस्तक का विमोचन किया। चलिए बात करेंगे अगले क्वेश्चन की। अट्ठाईसवां क्वेश्चन क्या है? Rajasthan की सबसे प्राचीन रियासत निम्न में से कौन सी है? तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, Rajasthan की सबसे प्राचीन रियासत है मेवाड़। महत्वपूर्ण फैक्ट जान लीजिए, Rajasthan की सबसे प्राचीन रियासत मेवाड़ उदयपुर थी। मेवाड़ रियासत की स्थापना कब हुई थी, यह भी आपको पॉइंट ध्यान में रखना है, पाँच सौ पैंसठ ईस्वी में। और ये जो है प्राचीन रियासत जो है इस किसके द्वारा की गई थी? गोहिल के द्वारा की गई थी। ये भी पॉइंट आपको याद करना है। देखिए मैं आपको जो भी फैक्ट बता रहा हूँ अच्छे से याद कर लीजिए और कॉपी पर भी नोट करते चलिए, आगे आने वाली परीक्षा में भी काम में आ सकते हैं ये सारे फैक्ट।
अगला क्वेश्चन, किस वृक्ष को रेगिस्तान के प्रसार को रोकने के लिए उपयोगी माना जाता है? तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, खेजड़ी वृक्ष को रेगिस्तान के प्रसार को रोकने के लिए उपयोगी माना जाता है। महत्वपूर्ण फैक्ट जान लीजिए, बिलायती बबूल हवा द्वारा होने वाले मृदा अपरदन को रोकने तथा रेगिस्तान के विस्तार को रोकने में बहुत ही उपयोगी वृक्ष है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, दशहरा त्योहार Rajasthan के किस जिले का प्रसिद्ध त्योहार है? तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, दशहरा त्योहार Rajasthan के कोटा जिले का प्रसिद्ध त्योहार है। सो गाइस अगला क्वेश्चन, परिंडा बांधो अभियान का संबंध किससे है? तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, परिंडा बांधो अभियान जो है पक्षियों के जीवन संरक्षण से है। महत्वपूर्ण फैक्ट जान लीजिए, तीस तीन मार्च 2022 को विश्व वन्य जीव दिवस के अवसर पर Rajasthan के सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता विभाग के शासन सचिव डॉक्टर समित शर्मा ने पक्षियों के जीवन संरक्षण हेतु परिडा, परिंडा चुंगा पात्र बांधने के अभियान परिंडा बांधो अभियान की शुरुआत की। तो इस क्वेश्चन से आप लोगों को इतनी जानकारी प्राप्त हो जाती है। अगला क्वेश्चन देखेगा बत्तीसवां, Rajasthan का पर्यटन विभाग का लोगो निम्न में से कौन सा है? तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, Rajasthan का पर्यटन विभाग का लोगो है अतिथि देवी भव। महत्वपूर्ण फैक्ट जान लीजिए, Rajasthan का पर्यटन लोगो सरकार के बदलने के साथ ही बदल चुका है। वर्ष 2008 में राज्य का लोगो रंगीला Rajasthan था। 2016 में ना जाने क्या दिख जाए स्लोगन जारी किया गया था। अब 2021 में Rajasthan का पर्यटन लोगो पधारो म्यारे देश है, ये था। अब 2022 में क्या हो गया है? अतिथि देवो भव, ये आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। तैंतीसवां क्वेश्चन देखेगा, बनी ठनी चित्र Rajasthan की किस चित्र शैली से संबंधित है? तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, बनी ठनी चित्र Rajasthan की किशनगढ़ शैली से संबंधित है। महत्वपूर्ण फैक्ट जान लीजिए, बनी ठनी एक भारतीय चित्रकला है जो किशनगढ़ चित्रकला से संबंधित है। इसकी रचना निहाल चंद्र ने की थी। अगर पूछा जाए कि इसकी रचना किसने की थी बनी ठनी की, निहाल चंद्र। इसको भकिशन गणत Rajasthan की मोनालिसा भी कहा जाता है। ठनी तो राजस्थानी शब्द है, इसका हिंदी में मतलब सजी धजी होता है। ये स्वयं रसिक बिहारी के नाम से कविता करती हैं। तो इस क्वेश्चन से आप लोगों को इतनी जानकारी प्राप्त हो जाती है। चौंतीसवां क्वेश्चन देखेगा, पीडीएफ तो मैं आप लोगों के लिए बहुत ही मेहनत से बनाता हूँ। ये मान के चलिए कि एक पचास क्वेश्चन का पीडीएफ बनाने में आप बिलीव नहीं करोगे, तीन घंटे का समय लगता है। तो मैं आपसे एक लाइक की तो उम्मीद ही कर, कर, कर ही सकता हूँ, सिर्फ एक लाइक की, एक लाइक की उम्मीद मैं कर रहा हूँ आप लोगों से। आप खुद समझ सकते हैं कि कितनी मेहनत लगती है एक पीडीएफ बनाने में। पहले क्वेश्चन को टाइप करो, क्वेश्चन को टाइप करने के बाद उन सभी क्वेश्चंस के एक्स्ट्रा फैक्ट निकालो, फिर उसको पीडीएफ में कन्वर्ट करो, पीडीएफ में कन्वर्ट करने के बाद आप लोगों के लिए वीडियो बनाओ, वीडियो बनाने के बाद इसे यूट्यूब पर अपलोड करो। तो आपको समझ सकते हैं कि मेरे ऊपर कितनी मेहनत पड़ती है आप लोगों के लिए। तो आप लोग एक लाख जरूर करें, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान में भूमि की उर्वरता बढ़ाने के लिए कौन सी फसल उगाई जाती है? तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, राजस्थान में भूमि की उर्वरता बढ़ाने के लिए उड़द फसल जो है वो उगाई जाती है, ठीक है। महत्वपूर्ण फैक्ट जान लीजिए, हरी खाद के लिए रबी की फसलें में बरसीम, सैजी, मटर और चना आदि फसलों का प्रयोग किया जा सकता है और कम लागत में भूमि के लिए अच्छे कार्बनिक पदार्थ प्राप्त हो सकते हैं। सो गाइस, पैंतीसवां क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, राजस्थान की प्रसिद्ध कवयित्री मीराबाई का मंदिर मेड़ता में किसने बनवाया था? तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, राजस्थान की प्रसिद्ध कवयित्री मीराबाई का जो मंदिर है ये मेड़ता में राव दादू ने बनवाया था। महत्वपूर्ण फैक्ट जान लीजिए, मीराबाई के दादाजी राव दूदा द्वारा निर्मित यह मंदिर मेड़ता के हृदय स्थल में स्थित, स्थित, स्थित है। यह मंदिर विष्णु के चार भुजा अवतार को समर्पित है। तो इस क्वेश्चन से आप लोगों को इतनी जानकारी प्राप्त हो जाती है। अगला क्वेश्चन देखिएगा छत्तीसवां, मध्यकालीन राजस्थान में सामाजिक बुराइयों को दूर करने में प्रमुख योगदान किसने दिया था? तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, मध्यकालीन राजस्थान में सामाजिक बुराइयों को दूर करने के लिए संत दादू दयाल ने योगदान दिया था। अगला क्वेश्चन सैंतीसवां, सैंतीसवां क्वेश्चन है, हाल ही में सुर्खियों में रहा सरिस्का टाइगर रिजर्व किस राज्य में स्थित है? तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, हाल ही में सुर्खियों में रहा सरिस्का टाइगर रिजर्व जो है ये राजस्थान राज्य में स्थित है। महत्वपूर्ण फैक्ट जान लीजिए, सरिस्का बाघ अभ्यारण्य भारत में अब से प्रसिद्ध राष्ट्रीय उद्यानों में से एक है। यह राजस्थान के राज्य के अलवर जिले में स्थित है। ये जो उद्यान है राजस्थान के राज्य के अलवर जिले में स्थित है। ये भी आपको पॉइंट अच्छे से याद करना लेना है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिएगा अड़तीसवां, जौहर मेला कहाँ भरता है? तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। परीक्षा की दृष्टि से काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। जौहर मेला जो है चित्तौड़गढ़ में भरता है। महत्वपूर्ण फैक्ट जान लीजिए, अब प्रतिवर्ष दुर्ग पर जौहर करने वाली वीरांगनाओं को श्रद्धांजलि देने के लिए चैत्र कृष्ण एकादशी को शोभा यात्रा निकालने के साथ जौहर स्थल पर यज्ञ हवन होता है। इसके बाद फतेह प्रकाश प्रांगण में मुख्य श्रद्धांजलि समारोह होता है। तो इस क्वेश्चन से आप लोगों को इतनी जानकारी प्राप्त हो जाती है।
सो गाइस, उनतालीसवां क्वेश्चन देखिएगा क्या है। हाल ही में भारत ने हेलिना गाइडेड मिसाइल सिस्टम का सफलतापूर्वक परीक्षण किस परीक्षण रेंज में किया? तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। हाल ही में भारत ने हेलिना गाइडेड मिसाइल सिस्टम का सफलतापूर्वक परीक्षण जो है पोखरण रेंज में किया है। महत्वपूर्ण फैक्ट जान लीजिए, भारत ने Rajasthan में पोखरण रेंज में सोमवार को दुनिया के सबसे उन्नत टैंक रोधी हथियारों में से एक हेलिना गाइडेड मिसाइल सिस्टम का सफलतापूर्वक परीक्षण किया गया है। इस मिसाइल को home and advance light helicopter से लॉन्च किया गया। तो इस क्वेश्चन से आप लोगों को इतनी जानकारी प्राप्त हो जाती है। चालीसवां क्वेश्चन देखिएगा, Rajasthan में दर्रा अभ्यारण्य कहां पर है? तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, Rajasthan में दर्रा अभ्यारण्य कोटा में है। महत्वपूर्ण फैक्ट जान लीजिए, दर्रा राष्ट्रीय उद्यान या राष्ट्रीय चंबल वन्यजीव अभ्यारण्य भारत के Rajasthan राज्य में कोटा से 50 किलोमीटर दूर है, जो घड़ियालों, पतले मुंह वाले मगरमच्छ के लिए बहुत लोकप्रिय है। यहाँ जंगली सुअर, तेंदुए और हिरन पाए जाते हैं। तो इस क्वेश्चन से आप लोगों को इतनी जानकारी प्राप्त हो जाती है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, विख्यात गजल गायक जगजीत सिंह का पैतृक निवास निम्न में से कौन सा था? तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, विख्यात गजल गायक जगजीत सिंह का पैतृक निवास गंगानगर में था। महत्वपूर्ण फैक्ट जान लीजिए, जगजीत जी का जन्म 8 फरवरी 1941 को 10 अक्टूबर 2011 को Rajasthan का गंगानगर में हुआ था। देखिए इन, इनका जन्म हुआ था 8 फरवरी 1941 को और मृत्यु हुई थी 10 अक्टूबर 2011 को। अगला क्वेश्चन, बजे, बजेड़ा किसे कहते हैं? परीक्षा की दृष्टि से काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बजेड़ा किसे कहते हैं? तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, बजेड़ा पान के खेत को कहते हैं। तैतालीसवां क्वेश्चन देखेगा, क्वेश्चन है गाइस, बांसवाड़ा व डूंगरपुर के मध्य के भूभाग को किस नाम से जाना जाता है? तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, बांसवाड़ा व डूंगरपुर के मध्य भूभाग को मेवल के नाम से जाना जाता है। चौवालीसवां क्वेश्चन, गुंडाराज का गुंडाराज का आज़ादी के दीवाने नामक पुस्तक किसने लिखी थी? तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, गुंडाराज का आज़ादी के दीवाने नामक पुस्तक लिखी थी सागरमल गोपा ने। आज का हमारा सबसे लास्ट क्वेश्चन रहेगा, अलाउद्दीन खिलजी के जालौर आक्रमण का उल्लेख किस साहित्य ग्रंथ में मिलता है? तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। तो अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। जिन बच्चों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आप लोगों ने नोटिफिकेशन बेल को ऑन नहीं किया तो नोटिफिकेशन बेल को ऑन जरूर करें, तभी मेरे नए वीडियो नोटिफिकेशन आप सभी लोगों तक आसानी से पहुंच जाएगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।